मित्रों जय माता दी। आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। धर्म शिक्षा में हर महीने की तरह इस महीने भी मैं लेकर आया हूं आपके लिए मई 2021 के लिए कौन कौन से दिन शुभ मुहूर्त बन रहे हैं प्रॉपर्टी खरीदने के लिए। प्रॉपर्टी आपकी किसी भी तरह की हो सकती है, किसी का घर हो सकता है, किसी का दुकान हो सकता है, किसी का मकान हो सकता है, खेती योग्य ज़मीन हो सकती है, किसी भी तरह की प्रॉपर्टी है उसके खरीदने के क्या क्या मुहूर्त रहने वाले हैं मई 2021 में, इस वीडियो के माध्यम से हम जानने वाले हैं। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक तो जरूर करें। कमेंट बॉक्स में हमें भी बताएं कि आपने किस दिन का चयन किया है और आप कौन सी प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, किस शहर से आप खरीदना चाहते हैं। इस महीने कुल चार प्रॉपर्टी खरीदने के लिए मुहूर्त बन रहे हैं। हो सकता है कि नहीं कारणवश आपको ये चार मुहूर्त सूट ना करें, या आप अपनी राशि के अनुसार प्रॉपर्टी खरीदने के लिए मुहूर्त निकलवाना चाहते हैं या अपनी जगह के अनुसार, शहर के अनुसार निकलवाना चाहते हैं, क्योंकि जगह के अनुसार भी निर्भर करता है मुहूर्त। 10, 5 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट तक का मुहूर्त में फ़र्क हो सकता है जगह के अनुसार। तो आपको क्या करना है, इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना है। यहाँ पे सिर्फ दो सौ इक्यावन रुपये की दक्षिणा राशि जमा करवाकर आप अपने लिए व्यक्तिगत तौर पर प्रॉपर्टी खरीदने का मुहूर्त निकलवा सकते हैं। प्रॉपर्टी किस दिन नहीं खरीदना है ये ज़्यादा जानना आवश्यक है। तो शनिवार के दिन और मंगलवार के दिन प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन ना कराएं। प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन जब हम कराते हैं, मेन मुहूर्त उसी समय देखा जाता है। बयाना देने का ऐसे कोई मुहूर्त नहीं होता है, क्योंकि जब रजिस्ट्रेशन होता है तभी आप प्रॉपर्टी के मालिक बनते हैं। तो ऐसे में आपको उस समय सही मुहूर्त में ही रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए, ताकि आगे चलकर आपकी जो गाढ़ी कमाई है वो आपके उपयोग में ही आ पाए। सबसे पहले जानते हैं इस महीने पंचक कब कब है, क्योंकि पंचक में प्रॉपर्टी नहीं खरीदा जाता है। पंचक मई 2021 में रहने वाला मंगलवार 4 मई 2021 को रात्रि के बारह बजकर तिरपन मिनट से लेकर रविवार 9 मई को शाम के छः बजकर दो मिनट तक रहने वाला है। ये जो समय खंड रहेगा इसमें आपको प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन भूल कर भी नहीं कराना है, नुकसान हो सकता है, क्योंकि पंचक में किसी भी तरह का प्रॉपर्टी नहीं खरीदना चाहिए। पंचक के अलावा हमें ध्यान रखना चाहिए भद्रा का। भद्रा जब जब आए तब तक प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन नहीं कराना चाहिए। और जिस दिन मुहूर्त है उस दिन भी राहु काल का जरूर ध्यान रखें। राहु काल में भी प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन नहीं कराना चाहिए, यहाँ भी नुकसान हो सकता है। राहु काल की जानकारी आपको हमारे चैनल पे पंचांग के वीडियो में मिल जाएगी। हर रोज़ हमारे यहाँ से पंचांग का वीडियो अपलोड होता है। जैसे कल का पंचांग आज शाम में ही चार बजे अपलोड हो जाता है। तो आपको अगर कल प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन कराना है तो आज शाम में ही चार बजे आके आप वीडियो पे जान सकते हैं, देख सकते हैं कल का राहु काल क्या रहेगा। राहु काल में प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन ना कराएं। आइए मई 2021 के प्रॉपर्टी के जो भी मुहूर्त बन रहे हैं खरीदने के, उनके बारे में जानें। सबसे पहला मुहूर्त बनेगा शुक्रवार 14 मई 2021 के दिन। इस दिन तिथि रहने वाली तृतीया, नक्षत्र मृगशिरा। इस दिन सूर्योदय से लेकर अहोरात्रि तक आपके यहाँ प्रॉपर्टी खरीदने का मुहूर्त बनेगा, अर्थात जब तक आपके यहाँ रजिस्ट्रेशन का ऑफिस खुला रहे तब तक शुभ मुहूर्त बन रहा है, लेकिन पूरा दिन का ही समय है तो आपको राहु काल का ध्यान जरूर रखना चाहिए और अच्छे समय में ही प्रॉपर्टी खरीदना चाहिए। दूसरा शुभ मुहूर्त बनेगा गुरुवार 20 मई 2021 के दिन। इस दिन तिथि रहने वाली है क्रमशः अष्टमी और नवमी, नक्षत्र रहेगा मघा और पूर्वा फाल्गुनी। इस दिन भी सूर्योदय से लेकर अहोरात्र तक शुभ मुहूर्त बनेगा। राहु काल का ध्यान आपको यहाँ भी रखना है और प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन आप करा सकते हैं। तीसरा शुभ मुहूर्त बनेगा शुक्रवार 21 मई 2021 के दिन। इस दिन तिथि रहने वाली नवमी और दसवीं, नक्षत्र क्रमशः रहेगा पूर्वा फाल्गुनी और उत्तरा फाल्गुनी। इस दिन भी पूरे दिन ही जब तक आपके यहाँ रजिस्ट्रेशन का ऑफिस खुला रहे, शुभ मुहूर्त बन रहा है, आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। राहु काल का ध्यान आपको यहाँ भी रखना है। सबसे अंतिम जो शुभ मुहूर्त बन रहा है मई 2021 में, वो बन रहा है शुक्रवार 28 मई 2021 के दिन। इस दिन तिथि रहने वाली क्रमशः द्वितीया और तृतीया, नक्षत्र मूल और पूर्वाषाढ़ा क्रमशः रहेगा। और इस दिन भी दिन के बारह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर जब तक आपके यहाँ रजिस्ट्रेशन का ऑफिस खुला रहे तब तक आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, रजिस्ट्री करा सकते हैं। राहु काल का ध्यान आपको यहाँ भी रखना चाहिए। तो ये चार कुल आपको मैंने मुहूर्त बताए जो कि मई 2021 में प्रॉपर्टी खरीदने के लिए बन रहे थे। इसके अलावा अगर हो सकता है किन्हीं के पैसे अरेंज नहीं हो पाए, रजिस्ट्रेशन का ऑफिस नहीं खुला था, लॉकडाउन लग गया, अलग अलग तरह के लोग, अलग अलग तरह की परेशानियां, तो आपको मैंने बताया ही है। इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना है। यहाँ पे आप सिर्फ दो सौ इक्यावन रुपये की दक्षिणा राशि जमा कराकर अपने राशि के अनुसार, अपने शहर के अनुसार, अपने हिसाब से मुहूर्त निकलवा सकते हैं। तो मित्रों, यहाँ पे मैंने आपको मई 2021 में प्रॉपर्टी खरीदने का मुहूर्त बताया है। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़ रहे हैं धर्म-शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म-शिक्षा। जय माता दी।